दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Power Point के Editing Block ऑप्शन के बारे में और आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप किस तरीके से Power Point के Editing Block का इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही साथ आज हम आपको ऐसे दो ऑप्शन के बारे में बताने वाले हैं जो शायद ही आपने इसका इस्तेमाल किया होगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सो दोस्तों, Editing Block का इस्तेमाल करने के लिए सबसे पहले आपको आना है होम टैब पर और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा Editing Block का, जिसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखाई देता है फाइंड का, जिसकी शॉर्टकट की यहाँ पर आप देख सकते हैं कंट्रोल प्लस एफ है। आप चाहें तो कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस एफ प्रेस करके फाइंड ऑप्शन को यहाँ पर ओपन कर सकते हैं। जैसे हम इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर फाइंड का एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा, जिसमें आप किसी भी वर्ड को यहाँ पर फाइंड कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं एंड, और एंड लिखने के बाद जैसे हम यहाँ पर फाइंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी सेकंड स्लाइड पर जंप कर चुका है और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर स्टैंड्स के अंदर ए एन डी यानी एंड दिखाई दे रहा है, जो इसने यहाँ पर फाइंड कर लिया है। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं एक वर्ड हमारा लिखा है स्टैंड, जिसके अंदर ए एन डी आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, जो इसने यहाँ पर फाइंड कर लिया है। इसके अलावा जैसे हम यहाँ पर फाइंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं अलग से भी ए एन डी आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, जो कि इसने यहाँ पर फाइंड कर लिया है। इसी तरीके से वापस से आप फाइंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर एक और वर्ड हमें दिखाई दे रहा है स्टैंडिंग्स का, जिसमें ए एन डी आपको बीच में लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, जो कि इसने यहाँ पर फाइंड कर लिया है। दोस्तों अगर आप इस तरीके से इसको फाइंड कराना चाहते हैं तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं कि ए एन डी जहां जहां पर लिखा हो ये उसे फाइंड करके आपको दिखा दे। अगर आप ऐसा नहीं चाहते हैं, आप केवल चाहते हैं कि जहां पर ए एन डी अलग से लिखा हो केवल वही वर्ड आपको यहाँ पर फाइंड करके दिखाए, तो उसके लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देता है फाइंड बोल्ड वर्ड ओनली का, इस पर आपको टिक करना होगा। दोस्तों इस पर टिक करने के बाद हम वापस से फर्स्ट स्लाइड पर चले जाते हैं और वापस से यहाँ पर फाइंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं उसने स्टैंड को यहाँ पर सेलेक्ट नहीं किया, सीधे यहाँ पर जहां भी स्पेशली ए एन डी लिखा हुआ है केवल ये उसी वर्ड को यहाँ पर फाइंड कर रहा है। दोस्तों इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक और ऑप्शन दिखाई देता है match case का। match case का मतलब होता है ये चेंज केस के हिसाब से आपके टेक्स्ट को यहाँ पर फाइंड करता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं अगर हम सिंपली यहाँ पर फाइंड नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं तो डायरेक्टली हमें यहाँ पर हर एक एंड वाले ऑप्शन पर ये जंप करा दे रहा है। अगर हम चाहते हैं जो हमारा वर्ड यहाँ पर कैपिटल में एंड लिखा हुआ है केवल ये उसी को फाइंड करे, यानी जितने भी यहाँ पर एंड कैपिटल में है केवल हम उसी वर्ड को फाइंड करना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर इस वाले ऑप्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे हम इस वाले ऑप्शन पर टिक करेंगे और इसके बाद हम यहाँ पर फर्स्ट स्लाइड पर आ जाएंगे और यहाँ पर हम कैपिटल में टाइप कर देते हैं ए एन डी एंड, और उसके बाद जैसे हम यहाँ पर फाइंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये डायरेक्टली हमें फाइव नंबर स्लाइड पर यहाँ पर ला चुका है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कैपिटल में ए एन डी आपको यहाँ पर लिखा हुआ दिखाई दे रहा है। इसके अलावा स्लाइड नंबर टू पर भी आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको ए एन डी यहाँ पर लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, बट इसने इसको फाइंड नहीं किया क्योंकि इसे हमने बताया था कि ये match case यानी चेंज केस के हिसाब से हमारे वर्ड को यहाँ पर फाइंड करे। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक और ऑप्शन दिखाई देता है रिप्लेस का। जैसे आप रिप्लेस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप एंड की जगह पर कुछ और अगर रिप्लेस करना चाहें तो यहाँ पर आप इसे रिप्लेस कर सकते हैं। और यहाँ पर हम टाइप कर देते हैं और, और लिखने के बाद जैसे आप यहाँ पर फाइंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं एंड आपको यहाँ पर दिखाई देगा। अगर आप इस एंड की जगह पर और लिखा हुआ देखना चाहते हैं तो यहाँ पर आप रिप्लेस कर सकते हैं।
फिलहाल हम इसे यहाँ पर स्किप करेंगे, फाइंड नेक्स्ट पे हम वापस से जाएंगे। यहाँ पर हम चाहते हैं जहां पर हमारा एंड लिखा हुआ है इसकी जगह पे यहाँ पर और आ जाए, तो उसके लिए हम जैसे ही रिप्लेस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारा यहाँ पर और आ चुका है। इसके अलावा जैसे हम फाइंड नेक्स्ट पे वापस से क्लिक करेंगे तो ये वापस से हमें सेकंड स्लाइड पर लेकर आ चुका है और यहाँ पर भी हमें बता रहा है कि भाई यहाँ पर भी एंड लिखा हुआ है, क्या इसे भी आप यहाँ पर चेंज करना चाहते हैं तो आप यहाँ से रिप्लेस कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर रिप्लेस ऑल का इस्तेमाल करेंगे तो जहां जहां पर इसे एंड यहाँ पर दिखाई देगा उस उस जगह पर ये और अपने आप रिप्लेस कर देगा। तो इस तरीके से आप फाइंड और रिप्लेस का ऑप्शन यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा रिप्लेस में आप यहाँ पर देख सकते हैं एक और ऑप्शन आपको दिखाई देता है रिप्लेस फॉन्ट का। अगर आप चाहते हैं कि भाई आपने ये जो फॉन्ट का स्टाइल यहाँ पर लिया हुआ है इसके फॉन्ट के स्टाइल को आप केवल रिप्लेस करना चाहते हैं, टेक्स्ट को आप यहाँ पर रिप्लेस नहीं करना चाहते हैं, तो उसके लिए आप इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हुए फॉन्ट रिप्लेस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी प्रेजेंट में जो भी आपका फॉन्ट यहाँ पर होगा वो यहाँ पर आपको दिखाई दे जाएगा। और इसके अलावा विथ में आप जो भी फॉन्ट यहाँ पर चेंज करना चाहते हैं उस फॉन्ट को आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर इस एंग्री एफबी वाले फॉन्ट को सेलेक्ट किया और जैसे हम यहाँ पर रिप्लेस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो फॉन्ट था वो यहाँ से रिप्लेस कर दिया गया है। इस तरीके से आप रिप्लेस ऑप्शन का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं सिलेक्ट के अंदर आपको सिलेक्ट ऑल का एक ऑप्शन यहाँ पर दिखाई देता है, जिसकी मदद से पूरे स्लाइड में जो भी लिखा होगा आप उसे एक बार में यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको एक और ऑप्शन यहाँ पर दिखाई देता है Select Object का। ऑब्जेक्ट का मतलब होता है किसी भी शेप को या फिर किसी भी इमेज को आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ से किसी एक स्लाइड पर जंप कर जाते हैं और यहाँ से इंसर्ट टैब में जाने के बाद यहाँ पर हम कुछ शेप को यहाँ पर ड्रॉ कर लेते हैं। तो यहाँ पर शेप पर आने के बाद मान लीजिए हमने यहाँ पर एक रेक्टेंगल को ड्रॉ कर लिया है और बैकग्राउंड को यहाँ से रिमूव कर देते हैं। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं हम यहाँ पर चाहें तो यहाँ पर टेक्स्ट को आसानी से यहाँ पर सेलेक्ट कर पा रहे हैं, लेकिन अगर हम यहाँ पर क्लिक करते हुए Select Object पे क्लिक करेंगे और यहाँ से टेक्स्ट को सेलेक्ट करने की कोशिश करेंगे तो आप देख सकते हैं टेक्स्ट हमारा यहाँ पर सेलेक्ट नहीं हो रहा है। लेकिन अगर जैसे हम यहाँ पर ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ऑब्जेक्ट को हम बहुत ही आसानी से यहाँ पर सेलेक्ट कर पा रहे हैं। तो इस ऑप्शन का इस्तेमाल किया जाता है केवल ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करने के लिए। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं एक और ऑप्शन आपको दिखाई देता है सिलेक्शन पेन का। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको आइज का एक ऑप्शन दिखाई देगा, जिसकी मदद से आप किसी भी ऑब्जेक्ट को यहाँ से हाइड कर सकते हैं। आप चाहें तो शो कराना चाहें तो एक साथ सभी ऑप्शन को हाइड कर सकते हैं और एक साथ सभी ऑप्शन को यहाँ पर शो अप भी कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप Editing Block का इस्तेमाल Power Point के अंदर कर सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।